हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल EDU TERRA पर। MATHS ka BASIC GYAN एक के अंतर्गत आज हम बात करने वाले हैं cross multiplication की, जिसे हम तिर्यक गुणा, तिरछा गुणा या फिर कैंची गुणा भी कहते हैं। So let's start to learn something new. EDU TERRA, mission of success.
अगर आपको अपनी मैथ्स स्ट्रॉन्ग करनी है तो cross multiplication के कंसेप्ट को समझना बहुत ही ज़रूरी है। मैंने देखा class six, seven, eight, nine, even class tenth के बच्चे भी cross multiplication में बहुत सारी मिस्टेक करते हैं। उनका क्वेश्चन सही होते होते कहीं पर बीच में आ जाता है cross multiplication और वो यहाँ पर मिस्टेक कर देते हैं। आज हम लोग दो एग्जाम्पल की हेल्प से cross multiplication को समझेंगे। तो यहाँ मैं आपको बताऊंगा cross multiplication का एप्लीकेशन जनरली FRACTION के केस में होता है। कोई इक्वेशन सॉल्व करें या वर्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करें तो cross multiplication सॉल्व करने के लिए हमें इसे समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए यहाँ मैं एग्जाम्पल नंबर एक ले रहा हूँ, जिसमें मैंने लिया है one by two equal to x upon y. तो ये जो वन बाई टू है इसे हम एल एच एस वैल्यू बोलते हैं और एक्स अपॉन वाई को आर एच एस। तो देखिए ये एरो क्या दिखा रहा है आपको, ये हमें बताता है कि y को हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे और एल एच एस की साइड में लिखेंगे वन इंटू वाई, और ये जो इक्वल टू का साइन है ये वैसे ही रहेगा। और दूसरी तरफ क्या आएगा, देखिए ध्यान से, ये एरो टू से x की तरफ जा रहा है, यानी हम आर एच एस की तरफ लिखेंगे टू इंटू एक्स। इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो न्यूमरेटर था उसे हमने डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई करके इक्वल टू के साइन के एल एच एस साइड में और आर एच एस साइड में लिख दिया है। ये था हमारा पहला एग्जाम्पल। तो आप ऐसे ढेर सारे एग्जाम्पल लिखकर खुद से भी प्रैक्टिस करके इसे समझ सकते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर टू में मैंने FRACTION लिया two by three equal to x plus y whole divided by a plus b. So student, इससे भी डिफरेंट वैल्यू के केसेस आपको मिल सकते हैं न्यूमेरिकल के प्रॉब्लम्स में, लेकिन आपको करना क्या है, बिल्कुल जैसे इसमें एरो चलेगी वही काम आपको करना है। देखिए ध्यान से, यहाँ भी मैंने एरो बनाया है और ये a plus B जो डिनोमिनेटर में है वो टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आप एल एच एस की तरफ लिखेंगे two into a plus b.
और जहाँ पर ब्रैकेट लगा है वहाँ आप इंटू का साइन लगाएं, इंटू मतलब MULTIPLICATION का, या ना लगाएं। इक्वल टू का साइन ऐसे ही रहेगा। और ये दूसरा एरो देखिए, थ्री किसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, एक्स प्लस वाई के साथ। तो cross multiplication में आज हमने सीखा कि कैसे हम इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करते हैं।
सो स्टूडेंट्स, हम मिलते हैं EDU TERRA MATHS ka BASIC GYAN part 2 में, जहां हम बात करेंगे इसी प्रकार किसी और बहुत इंपॉर्टेंट BASIC और फंडामेंटल कंसेप्ट की। तब तक के लिए बाय बाय।